नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लुप्त संख्या यानी missing number के क्वेश्चन करेंगे। ये सारे क्वेश्चन रेलवे जेई 2019 के क्वेश्चन पेपर में पूछे जा चुके हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, यहाँ पे तीन triangle दी गई हैं और सभी के वर्टेक्स पे एक एक नंबर है और सेंटर में भी एक नंबर है, लेकिन ये जो नंबर है मिसिंग है जिसको हमें ढूंढना है। ठीक है, सबसे पहले क्या करिए, मोबाइल की स्क्रीन को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को खुद सोल्व करने की कोशिश कीजिए ताकि आपको पता चले कि डिफ़िकल्टी लेवल कितना है इन क्वेश्चन का। उसके बाद फिर मैं सोल्व करूँगा। चलिए अब मैं क्वेश्चन को सोल्व करता हूँ। देखिए, अगर मैं फर्स्ट फिगर की बात करूँ तो जो triangle के वर्टेक्स हैं उन पे जो नंबर दिए गए हैं आप उनकी गुणा कीजिए। पाँच तीय पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तो आपके पास आया थर्टी। ठीक है, फिर उसमें से घटा दीजिए इन तीनों नंबर को जोड़ के। इन तीनों नंबर को जोड़ूंगा मैं, पाँच तीन और दो। ठीक है ना, तो थर्टी माइनस इन तीनों को जोड़ेंगे तो क्या आएगा दस, तो तीस माइनस दस किसके इक्वल है बीस के। ठीक है, और वो बीस सेंटर में दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे देखिए गुणा कीजिए आठ की और फिर पाँच के साथ, ठीक है ना, तो क्या आया चालीस। ठीक है, सब्ट्रैक्ट कीजिए, जोड़िए इनको, आठ और एक नौ, नौ और पाँच चौदह, तो चालीस माइनस चौदह छब्बीस, सेंटर में छब्बीस है। ठीक है, सेम रूल यहाँ पे, नौ दूनी अठारह, अठारह तीय चौवन। ठीक है, उसमें से घटा दीजिए, जोड़िए इनको, नौ और दो ग्यारह और तीन चौदह, तो आंसर आया चालीस यानी फोर्टी। तो ऑप्शन जो बी है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, खुद सोल्व करने की कोशिश कीजिए स्क्रीन को पॉज करके। चलिए अब मैं सोल्व करता हूँ। जो नंबर है वो रो और कॉलम में अरेंज है, R one, R two, R three, C one, C two, C three. ठीक है ना, और सेकंड रो थर्ड कॉलम का जो नंबर है वो मिसिंग है। ठीक है ना, तो अब क्या रिलेशन है, सात और दो को जोड़िए, ठीक है, और उसकी दो के साथ मल्टीप्लाई कीजिए और उसमें एक ऐड कर दीजिए, यानी सात और दो नौ, नौ दूनी अठारह और एक उन्नीस। ठीक है, सेम रूल थर्ड रो पे, सेकंड पे नहीं अप्लाई करेंगे क्योंकि ये नंबर मिसिंग है। ठीक है, ये रूल थर्ड रो पे और चेक करते हैं, तीन और पाँच को ऐड करिए, ठीक है, और उसको दो से मल्टीप्लाई कीजिए और उसमें एक ऐड कर दीजिए। तीन और पाँच आठ, आठ दूनी सोलह और एक सत्रह, ठीक है, ये सत्रह है। अब यहाँ से missing number कैसे फाइंड आउट करेंगे, छः और एक को जोड़िए, छः और एक सात, सात को दो से मल्टीप्लाई कीजिए चौदह और उसमें एक जोड़िए पंद्रह, तो हमारा missing number कितना आया पंद्रह, ठीक है ना। ऑप्शन जो बी है वो सही आंसर है। थर्ड क्वेश्चन है, स्क्रीन को पॉज कीजिए और क्वेश्चन को सोल्व कीजिए। चलिए अब मैं सोल्व करता हूँ। तीन circle दिए गए हैं, प्रत्येक circle को तीन तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, हर एक पार्ट में एक नंबर है, ठीक है। थर्ड circle में एक जो नंबर है वो मिसिंग है, वो हमें निकालना है, ठीक है। तो फर्स्ट फिगर से शुरू करते हैं। चालीस, इकतालीस और नौ दिया गया है, ठीक है, इनमें रिलेशन ढूंढते हैं। चालीस और इकतालीस को जोड़िए, ठीक है, और उसको नौ से डिवाइड कर दीजिए। चालीस और इकतालीस इक्यासी और नौ से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास नौ आंसर आएगा, ठीक है। सेम रूल यहाँ पे पच्चीस और अड़तीस को जोड़िए, ठीक है ना, पच्चीस और अड़तीस तिरसठ, सात से इस सात से डिवाइड कर दीजिए तो आपके पास नौ आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ भी सेम आंसर आया, यहाँ भी, ठीक है। तो थर्ड स्टेप पर भी सेम आंसर आएगा। अठारह और छत्तीस को जोड़िए और उसको किससे भाग करें, अठारह छत्तीस कितने होते हैं चौवन, ठीक है। तो किसके इक्वल आएगा ये नौ के, तो चौवन को किससे डिवाइड करें कि नौ आए, तो आंसर रहेगा छः, ठीक है ना, नौ छः का चौवन। तो ऑप्शन जो ए है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, फोर्थ क्वेश्चन है। स्क्रीन को पॉज करके क्वेश्चन को सोल्व करने की कोशिश कीजिए ताकि पता चले क्वेश्चन कितना डिफिकल्ट है और आप कर पा रहे हो या नहीं। चलिए अब मैं सोल्व करता हूँ। R one, R two, R three तीन रो हैं, C one, C two, C three तीन कॉलम हो गए, ठीक है ना। थर्ड रो थर्ड कॉलम का जो नंबर है वो मिसिंग है। तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है। फर्स्ट कॉलम को ध्यान से देखिए आप, यहाँ पे कौन कौन से नंबर है, चार, तीन और सात, ठीक है ना। अगर मैं फर्स्ट दो नंबर को, है ना, फर्स्ट टू नंबर को ऐड करूँ, चार और तीन सात, तो वो थर्ड नंबर के इक्वल आता है, ठीक है। सेकंड कॉलम में भी ऐसा है, छः और पाँच को ऐड करिए ग्यारह, तो ये थर्ड नंबर है। तो उसी तरह थर्ड कॉलम में missing number भी ऐसे आएगा, आठ और पाँच तेरह, तो हमारा जो missing number है वो तेरह है। ऑप्शन जो सी है वो सही आंसर है। पांचवा क्वेश्चन है, स्क्रीन को पॉज कीजिए और क्वेश्चन को सोल्व करने की कोशिश कीजिए।
चलिए अब मैं सोल्व करता हूँ। Circle को चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, जिनमें से तीन पार्ट में एक नंबर है और फोर्थ पार्ट में missing number है, ठीक है। हमें वो missing number निकालना है। देखिए राइट हैंड साइड में सात और ग्यारह दिया गया है, आप इनका डिफरेंस निकालिए। ग्यारह माइनस सात चार, चार क्या है, एक परफेक्ट स्क्वायर, दो का स्क्वायर है, ठीक है ना। अब ग्यारह और बीस का डिफरेंस निकालिए, ट्वेंटी माइनस इलेवन किसके इक्वल है, नाइन के। नाइन क्या है, थ्री का स्क्वायर है, ठीक है। ये दो का स्क्वायर, ये तीन का स्क्वायर जो डिफरेंस है। अब ये यहाँ पे चार का स्क्वायर, उसका डिफरेंस आएगा, चार का स्क्वायर कितना होता है, सोलह, मतलब सोलह का डिफरेंस। ये जो नंबर है वो बीस से सोलह अधिक है, तो सोलह प्लस बीस छत्तीस, ठीक है। तो ऑप्शन जो डी है वो सही आंसर है। सिक्स्थ क्वेश्चन है, फिर से स्क्रीन को पॉज करके आप क्वेश्चन को सोल्व करने की कोशिश कीजिए, उसके बाद मैं सोल्व करूंगा। चलिए रो काउंट कीजिए, R one, R two, R three, R four, यहाँ पे C one, C two, C three, ठीक है। अब देखिए ये जो थर्ड रो थर्ड कॉलम का नंबर मिसिंग है उसको कैसे निकालेंगे। फर्स्ट कॉलम पे ध्यान दीजिए, छः, तीन और दस दिया हुआ है। छः और तीन का डिफरेंस क्या है, तीन, और इस तीन को दस के साथ क्या करिए, गुणा कर दीजिए, तो मुझे ये तीस मिल रहा है, ठीक है। सेकंड कॉलम पे देखते हैं, नौ और पाँच का डिफरेंस चार, इस चार को सात से मल्टीप्लाई कीजिए, सात चौक अट्ठाईस, तो मुझे ये नंबर मिल रहा है, ठीक है। सेम रूल कॉलम थर्ड पे लगाएंगे, सात और दो का डिफरेंस पाँच, पाँच को किस नंबर से गुना करूं कि मुझे पच्चीस मिले, ठीक है ना। तो पाँच को पाँच से ही गुना करनी पड़ेगी तभी पच्चीस आएगा। तो हमारा जो बी ऑप्शन है वो सही आंसर है। सातवां क्वेश्चन है, स्क्रीन को पॉज करके क्वेश्चन को खुद सॉल्व करिए, उसके बाद फिर मैं करूंगा। चलिए अब मैं सॉल्व करता हूं। <clears throat> R one, R two, R three, तीन रो है, ठीक है ना। फर्स्ट रो में देखिए एक नंबर दिया गया है इक्यासी यानी इक्यासी। सेकंड रो में देखिए तीन नंबर है नौ एक नौ। अगर मैं इन तीनों नंबर की गुना करूं तो क्या आता है, नौ एकम नौ, नेम नेम इक्यासी, ठीक है ना। तो हमारे पास क्या आया, इक्यासी। फर्स्ट रो में भी इक्यासी, सेकंड में भी इक्यासी, ठीक है ना। तो थर्ड रो में क्या क्या आना चाहिए, उसमें भी इक्यासी आना चाहिए। अब देखिए तीन तिया नौ, नौ तिया सताइस, यहाँ तक सताइस आए। सताइस को किससे गुना करूं कि इक्यासी आए, तो वो नंबर क्या रहेगा, तीन, ठीक है। तो ऑप्शन जो डी है वो सही आंसर है। आठवां क्वेश्चन है, खुद सॉल्व करने की कोशिश कीजिए।
चलिए अब मैं बताता हूँ। First row, second row, third row, first column, second column और थर्ड कॉलम, ये जो <clears throat> नंबर है वो मिसिंग है, ठीक है ना। अब देखिए फर्स्ट रो में जो नंबर दिए गए हैं तीन पाँच चार, ये ट्रिपलेट है, पाइथागोरस प्रमेय है, जो पाइथागोरस थ्योरम है उसको सेटिस्फाई करते हैं। कैसे? तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर वो इक्वल है फाइव के स्क्वायर के, ठीक है ना। तो ये पाइथागोरस थ्योरम को सेटिस्फाई करते हैं तीनों नंबर। सेम थर्ड रो में फाइव स्क्वायर इक्वल है four square plus three square, ठीक है ना। तो सेम रूल अब सेकंड रो पे लगेगा, एट स्क्वायर प्लस यहाँ पे missing number है हंड्रेड स्क्वायर, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या आएगा सिक्सटी फोर और यहाँ पे हंड्रेड, तो यहाँ पे क्या बचा थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स क्या है, सिक्स का स्क्वायर, तो हमारा जो missing number है वो क्या है सिक्स। तो ऑप्शन जो डी है वो सही आंसर है। नौवां क्वेश्चन है, स्क्रीन को पॉज करके क्वेश्चन को सोल्व करने की कोशिश कीजिए, उसके बाद फिर मैं करूँगा। चलिए अब मैं सोल्व करता हूँ। सर्कल को पांच पार्ट में डिवाइड किया गया है, जिनमें से चार पार्ट में एक नंबर है और पांचवें पार्ट में missing number है, और हमें ये नंबर ढूंढना है, ठीक है। <clears throat> देखिए ये फाइव है, फाइव किसके करीब है, दो के स्क्वायर के। टू का स्क्वायर करेंगे तो चार आएगा, उसमें एक और ऐड कर दीजिए, बचा कितना पाँच। तो यहाँ पे स्क्वायर किस कितने का किया है, दो का। यहाँ पे देखिए दस किसके स्क्वायर के करीब है, तीन के, तीन का स्क्वायर प्लस का एक, यहाँ पे स्क्वायर किसका किया है, तीन का। <clears throat> छब्बीस के करीब है फाइव का स्क्वायर के प्लस वन, ठीक है, ये नंबर मिसिंग है। एक सौ बाईस को देखिए, ग्यारह का स्क्वायर प्लस वन, यहाँ पे ग्यारह का, ठीक है ना। इन सभी नंबर में क्या सिमिलैरिटी है, दो तीन पाँच ग्यारह, ये सब प्राइम नंबर है, मतलब अभाज्य अभाज्य संख्याएं अपने आप से ही डिवाइड होती हैं, किसी और नंबर से डिवाइड नहीं होगी। और ये लगातार हैं, दो तीन पाँच और यहाँ पे एक मिसिंग है, फिर ग्यारह, तो ये जो मिसिंग है वो क्या है, सात, ठीक है ना, दो तीन पाँच सात ग्यारह। तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आएगा, अगर मैं इस पैटर्न को फॉलो करूँ तो सात का स्क्वायर प्लस का वन, यानी सतु सतु उनचास और एक पचास, तो यहाँ पे जो missing number है वो कितना है, पचास, ठीक है ना। तो ऑप्शन जो बी है वो सही आंसर है। दसवां क्वेश्चन है, स्क्रीन को पॉज करके खुद सोल्व करने की कोशिश कीजिए, उसके बाद फिर मैं सोल्व करूंगा।
चलिए अब मैं सोल्व करता हूँ। रो काउंट कीजिए R one, R two, R three, R four. Column count कीजिए C one, C two, C three, ठीक है ना। फर्स्ट कॉलम को ध्यान से देखिए, चार नंबर हैं दो, तीन, छः और बीस, ठीक है। इनको गुना कीजिए, इनको मल्टीप्लाई कीजिए, तीन और छः की गुना अठारह, अठारह और दो को जोड़िए, ठीक है ना, बीस आ गया यहाँ पे, ठीक है। छः और सात इनकी गुना कीजिए बयालीस, बयालीस में चार ऐड कर दीजिए छियालीस, ठीक है। थर्ड कॉलम पे रूल लगाइए, आठ और पाँच की गुना चालीस, चालीस में तीन ऐड कर दीजिए तिरतालीस, ठीक है। तो ऑप्शन जो सी है वो सही आंसर है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और कोई सुझाव हो तो कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।